दोस्तों आज के इस लेसन में हम सीखेंगे कि YouTube channel कैसे बनाएं। YouTube channel बनाने के दो तरीके होते हैं। एक तो नॉर्मली आप अपना अकाउंट बना सकते हैं, दूसरा तरीका होता है प्रोफेशनली। अगर आपको अपने YouTube channel को ब्रांड बनाना है, एक बड़े लेवल पर लेकर जाना है, तो अपने ब्रांड से रिलेटेड जिस नाम से आप अपना YouTube channel शुरू करना चाहते हैं उसको प्रोफेशनली डिजाइन करिए, राइट। प्रोफेशनली बनाने के स्टेप बाय स्टेप मैंने इस वीडियो में सारे स्टेप्स बताए हैं, उनको फॉलो करिए और आप उन स्टेप्स के माध्यम से अपने चैनल को प्रोफेशनली डिजाइन करके एक बड़ा ब्रांड बना सकते हैं, एक बड़ा एक लेवल दे सकते हैं। Step number one, create YouTube account. सबसे पहले हम ये सीखेंगे कि अपना अकाउंट कैसे क्रिएट करें। उसके लिए आपको गूगल पे जीमेल सर्च करना होगा, बिकॉज सारे अकाउंट जीमेल से लिंक्ड होते हैं। तो हम ये जानेंगे कि पहले जीमेल अकाउंट बनाएं, उसके बाद उसे YouTube चैनल में कैसे कन्वर्ट करें। मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं। सबसे पहले जीमेल सर्च किया तो एक ऐसा पॉपअप खुलता है जिसमें सबसे नीचे ऑप्शन आता है क्रिएट अकाउंट। ये दो ऑप्शन देते हैं, उसमें से मैं एक ऑप्शन पे क्लिक करता हूं तो पहले मेरा नाम पूछता है, मैं अपना नाम डालता हूं। उसके बाद मेरा लास्ट नाम पूछता है तो लास्ट नेम डालता हूं मैं यहाँ पे। और इसके बाद मुझे ईमेल अकाउंट बनाना होता है, तो मैं अपना ईमेल अकाउंट कोई भी सपोज मैं यहाँ पर डाल देता हूँ और मैं टेस्टिंग कर रहा हूँ तो टेस्टिंग डाल दूंगा यहाँ पे। उसके बाद मुझे पासवर्ड क्रिएट करना है तो मैं अपना पासवर्ड क्रिएट करता हूँ और एक बार कंफर्म करूँगा तो मेरे यहाँ पर अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। दोस्तों हमारा YouTube अकाउंट जीमेल से लिंक्ड होता है, हम उसमें से सारी चीज़ें मैनेज कर सकते हैं, अपने नोटिफिकेशन भी ऑन कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं और सारे लोगों के सब्सक्रिप्शन भी देख सकते हैं। मैंने यहाँ पर क्रिएट कर दिया है। उसके बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ तो मेरा फ़ोन नंबर मुझसे मांगता है, क्योंकि आपका फ़ोन नंबर पे आपका एक ओटीपी आएगा जिससे कि ये कंफर्म करेगा कि आपका जीमेल अकाउंट अप्रूव्ड है कि नहीं। मैंने अपना नंबर यहाँ पे डाल दिया, मैंने अपनी सारी डिटेल फिल कर रहा हूँ यहाँ पे, डे ईयर, मैं सारी डिटेल फिल करके इसको नेक्स्ट करता हूँ तो मेरे नंबर पर एक ओटीपी ये सेंड करेगा। मैंने क्लिक कर दिया है, मेरे नंबर पे एक ओटीपी आया और इस ओटीपी को मैं यहाँ पर, आ, यहाँ पर पुट कर देता हूँ और मैं इसको वेरीफाई कर देता हूँ। अब ये मुझसे पूछ रहा है कि आपका वेरीफाई हो चुका है, ये सारी फॉर्मेलिटीज़ हैं, मैं इसको स्किप कर देता हूँ और मैं आगे चलता हूँ। तो ये पूरी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, अगर आप चाहें तो एक बार रीड कर सकते हैं। मैं इसको एग्री करके आगे बढ़ता हूँ तो मेरा दोस्तों यहाँ पर एक जीमेल अकाउंट क्रिएट हो जाता है। वी करके आप देख रहे हैं Virendra Misra टेस्टिंग का ये YouTube चैनल है। मैं अपने अकाउंट पे जाता हूँ, अपनी सारी चीज़ें यहाँ पर देखता हूँ। तो मैं अपने YouTube चैनल आपको दिखा दूँ कैसा दिखाई देगा। तो यहाँ सबसे पहले आएगा क्रिएट अ चैनल, नया ईमेल अकाउंट है तो क्रिएट अ चैनल आएगा। तो मैं गेट स्टार्टेड इसको करता हूँ Your creator journey begins, get started. और यहाँ पर फिर दो ऑप्शन आता है, यूज़ योर नेम और यूज़ अ कस्टम नेम। आप ब्रांड से बना सकते हैं। पहले मैं अपने नाम से बनाने की कोशिश करता हूँ। पहले मैं अपने Virendra Misra जो मैंने नाम लिया है उससे पर्सनल अकाउंट क्रिएट करता हूँ। दोस्तों ये मेरा यूट्यूब अकाउंट क्रिएट हो चुका है और यहाँ पर मैं अपना अगर लोगो लगाऊंगा, अपना चैनल आर्ट लगाऊंगा, अपना डिस्क्रिप्शन डालूंगा, सारी डिटेल मैं यहाँ पे फिल कर सकता हूँ। ऐसे मेरा अकाउंट क्रिएट हो चुका है। अब दूसरी बार इन करेंगे तो चैनल, योर चैनल आएगा पूरा। यहाँ पर एक कस्टमाइज चैनल है, आप ऐसा क्रिएट कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ मेरा YouTube Channel कैसा है। ये सारे मेरे वीडियोस यहाँ पर अपलोडेड हैं, आप देख सकते हैं। और इस तरीके से आप अपना YouTube Channel नॉर्मली क्रिएट कर सकते हैं दोस्तों। दूसरा तरीका है प्रोफेशनली। इसे बनाने के लिए आप अपने चैनल नेम के अकॉर्डिंग डोमेन ले सकते हैं। मैंने गोडैडी से अपने नाम का एक डोमेन लिया हुआ है, जिससे मैंने अपना एक प्रोफेशनल मेल आईडी क्रिएट किया हुआ है। दो ऑप्शन आ रहे थे दोस्तों जहां पर, वहां पर जाकर के आपको दूसरा ऑप्शन चूज करना है और आपको अपने ब्रांड के अकॉर्डिंग एक, एक मेल आईडी क्रिएट करनी है। मैं आपको दिखाता हूं कि गोडैडी में मैंने मेल आईडी कैसे क्रिएट की है और उसको देख करके आप समझ जाएंगे कि आप प्रोफेशनली अपने चैनल को कैसे क्रिएट कर सकते हैं। ये गोडैडी पे मैंने लॉगिन किया दोस्तों, मैं गोडैडी पे मेरा डोमेन है और मैं इसको लॉगिन करता हूं तो एक यहाँ पर आ, उसका होम पेज खुलता है। ये मेरा ऑलरेडी लॉग्ड इन है मेरे अकाउंट से, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, विजिट माय अकाउंट पे जाता हूँ तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर खुल जाती हैं। अब जहाँ से मैंने डोमेन लिया हुआ है उसका मेरे दो डोमेन है, तो मैं Virendra Misra के बारे में आपको बताऊंगा। वर्क स्पेस ईमेल करके ऑप्शन आता है, जितने डोमेन होंगे आपको वो फ्री एक मेल आईडी क्रिएट करने का ऑप्शन देगा जो प्रोफेशनली आप क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ Virendra Mishra डॉट कॉम आपको दिखाई दे रहा होगा, तो इस पर मैं एक फ्री मेल आईडी क्रिएट करूंगा और यहाँ पे जब मैं साइन इन करूंगा तो मैं यहाँ पर देख सकता हूँ कि मेरा एक गोडैडी वेब मेल करके खुला है। अगर आप नॉर्मली जीमेल अकाउंट देखते हैं तो Virendra Mishra zero nine zero at the rate Gmail dot com है, ये मेरा नॉर्मली क्रिएटेड है। अगर मैं प्रोफेशनली इसको क्रिएट करता हूँ तो मैं नाम दे सकता हूँ motivator at the rate Virendra Mishra dot com या फिर आप अपनी company at the rate something dot com. तो एक प्रोफेशनली एक आपका ब्रांड शो होता है जिसे आप प्रमोट करेंगे तो एक अच्छा सा ट्रस्ट डेवलप होता है कि आपका अकाउंट ब्रांडेड है। आप अपने विजिटिंग कार्ड भी प्रिंट करा सकते हैं, आप लोगों को दिखा सकते हैं, अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर आप एक प्रोफेशनल मेल आईडी डाल सकते हैं, एक अच्छा प्रोफेशनली इंपैक्ट क्रिएट कर सकता है दोस्तों। Step two, Facebook page create करना बहुत ज़रूरी है अपने ब्रांड के लिए। यह आपको बहुत हेल्प करेगा व्यूअर्स बढ़ाने के लिए और इस पर भी फेसबुक ट्रेंड के हिसाब से अपने वीडियोस अपलोड कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने अपना फेसबुक पेज कैसे क्रिएट किया हुआ है दोस्तों।
दोस्तों ये मेरी फेसबुक आईडी है जिस पर मैंने एक फेसबुक पेज क्रिएट किया है जो कि यहाँ पर लिंक्ड है। आप देखिए Virendra Mishra practical life transformer मैंने बनाया है। इस पर मैं क्लिक करता हूँ और मैं देखता हूँ कि इस पर मैंने सारी चीज़ें बनाई हैं। एक तो बैनर बनाया है, लोगो बनाया है, आप वो सारी चीज़ें देख सकते हैं। ये बैनर है और यहाँ पर एक ये लोगो है मैंने क्रिएट किया हुआ है और इस तरीके से आप देख सकते हैं पूरा प्रोफेशनली डिज़ाइन है दोस्तों। इस पे सारे वीडियोस भी आप देख सकते हैं जो मैं बनाता हूं, तो इस ट्रेंड के हिसाब से जो इस पर लोग देखना पसंद करते हैं मैं इस पर डालता हूं। मुझे अच्छा रिस्पॉन्स भी मिलता है और लोग पसंद करते हैं और इससे आपके YouTube पर भी ट्रैफिक डाइवर्ट होता है और आप यहां पर भी ब्रांड बनते हैं और वहां पर भी ब्रांड बनती है। सारे वीडियोस आप देख सकते हैं मेरे। तो ऐसे बहुत सारे वीडियोस मैंने बनाए हैं। आप भी अपने एक फेसबुक अकाउंट बना सकते हैं, फेसबुक पेज बना सकते हैं और अपने चैनल को प्रमोट कर सकते हैं दोस्तों। स्टेप नंबर थ्री, ब्लॉग्स। अगर आप अपने ब्रांड से रिलेटेड कुछ ब्लॉग्स लिख सकते हैं तो बहुत अच्छा होगा। ये आपको डबल बेनिफिट दे सकता है। एक तो आप गूगल एडसेंस के थ्रू अर्निंग कर सकते हैं, दूसरा आप ट्रैफिक यूट्यूब से ब्लॉग पर और ब्लॉग से यूट्यूब पर डाइवर्ट कर सकते हैं। ये आपको एफिलिएट मार्केटिंग में भी काफ़ी हेल्प करता है। मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने किस तरीके से ब्लॉग बनाया। ये मेरा ब्लॉग है दोस्तों, इसमें मैं बहुत सारे ब्लॉग लिखता हूं अपने YouTube channel से रिलेटेड और इसकी वेबसाइट का नाम है Virendra Mishra डॉट कॉम और ये सारे ब्लॉग्स आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने क्रिएट किए हुए हैं। आप भी ब्लॉग कर क्रिएट करके एक प्रोफेशनली अपने YouTube channel को बिल्ड कर सकते हैं दोस्तों। ये एक बहुत अच्छा ट्रस्ट डेवलप करता है व्यूअर्स पे और वो बार बार आपके चैनल पे आते हैं अगर आपके एक ट्रस्ट दिखाई देता है, आप एक ब्रांड दिखाई देते हो तो। ये सारे ब्लॉग्स हैं, आप मेरे ब्लॉग भी चेक कर सकते हैं Virendra Mishra डॉट कॉम पर जा करके दोस्तों। स्टेप नंबर फोर, वेबसाइट। अपने ब्रांड से रिलेटेड यदि आप वेबसाइट बना सकते हैं तो ये आपके ब्रांड को एक अच्छा स्टैंड देगा और आपके व्यूअर्स आपके ऊपर ज़्यादा विश्वास करेंगे और जितना ज़्यादा विश्वास ट्रस्ट करेंगे उतना ज़्यादा आपका बिजनेस भी बढ़ेगा दोस्तों। शुरुआत में ज़्यादा ज़रूरी वेबसाइट नहीं होती है, पर इसे तीन से छः महीने बाद ज़रूर बना लेना चाहिए, जिससे कि आप एक अच्छा एक ब्रांड स्टैंड ले सकते हो और आपका YouTube Channel बढ़ेगा। मैं आपको एक वेबसाइट दिखाता हूं यहां पर। ये वेबसाइट है टेक्निकल गुरुजी की। ये इनका चैनल है टेक्निकल गुरुजी, अच्छा स्टैंड करता है। इनके सब्सक्राइबर देख सकते हैं, इनके वीडियो व्यूज देख सकते हैं, मंथली अर्निंग देख सकते हैं कितना कमाते हैं। तो जिससे कि एक ब्रांड बन चुका है ये बंदा और ये वेबसाइट इन्होंने क्रिएट करके अपने कोर्सेज सेल करते हैं, अपने ब्रांड क्लॉथिंग सेल करते हैं। आप अपने ब्रांड को इस तरीके से बना सकते हैं। अगर आपकी वेबसाइट होगी तो लोग आपकी वेबसाइट पर भी विजिट करेंगे और आप वहां से वहां से भी अपने कोर्सेज सेल कर सकते हैं, अपने प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं दोस्तों। तो ये बहुत अच्छी है। अगर आप वेबसाइट बनाते हैं तो आपको एक डबल और ट्रिपल बेनिफिट मिलता है। आप अपनी ब्रांड की वेबसाइट जरूर बनाइए दोस्तों।
लास्ट स्टेप है चैनल आर्ट एंड लोगो। दोस्तों ये बहुत बड़ा इंपैक्ट छोड़ते हैं। यही फर्क होता है एक नॉर्मल चैनल में और एक सक्सेसफुल प्रोफेशनल चैनल में। दोस्तों एक सुंदर सा एक आर्ट बनाइए, चैनल आर्ट बनाइए और एक अच्छा सा लोगो क्रिएट करिए। बहुत सारे फ्री प्लेटफॉर्म अवेलेबल हैं जिन पर जाकर के आप फ्री में एक चैनल आर्ट बना सकते हैं और एक अपडेटेड लोगो बना सकते हैं दोस्तों। और अपने चैनल के बारे में लिखिए जरूर कि आप क्या व्यूअर्स को देना चाहते हैं, क्या सब्सक्राइबर को देना चाहते हैं, क्या वो आकर के यहां पर देख पाएंगे। जितना ज्यादा आप मेंशन करेंगे उतना अच्छा ट्रस्ट बिल्ड करेंगे दोस्तों, और जितना ज्यादा आप ट्रस्ट बिल्ड करेंगे सब्सक्राइबर का, व्यूअर्स का, उतने ज्यादा व्यूअर्स आपके चैनल पे ज्यादा से ज्यादा आएंगे दोस्तों और आपका चैनल हिट हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आज के इस वीडियो में, आज के इस लेसन में जो हमने सीखा कि हम अपने YouTube channel को प्रोफेशनली कैसे क्रिएट करें। मिलते हैं अगले लेसन में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।